तो हे गाइस, अगर आप भी यहाँ पे realme GT 5G के यूजर है जो कि लास्ट ईयर लॉन्च हुआ था, तो उसको यहाँ पे गाइस एंड्रॉइड 13 का Early Access Update यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है, जिसके बारे में हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। मेरे पास जीटी तो नहीं है, बट यहाँ पे जीटी का अपग्रेडेड वर्जन यानी realme GT 2 है। बट यहाँ इस वीडियो में मैं आपको सब बता देने वाला हूँ गाइस, क्योंकि सारे अपडेट यहाँ पे सभी डिवाइसेस के लिए सेम ही होने वाले हैं। और ये दोनों डिवाइस जो है स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट पे ही है, तो ज्यादातर यहाँ पे सिमिलर ही होंगे इस अपडेट में क्या क्या देखने को मिलता है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे देख सकते हैं Android 13 early access open for Realme GT 5G। अगर आपके पास realme GT 5G है तो जल्दी से जाए गाइस यहाँ पे अपने सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद जहां से आप अबाउट डिवाइस, अपडेटर, अपडेटर में आपको 3 डॉट देखने को मिलेगा, वहां से आपको ट्रायल वर्जन में जाके अप्लाई कर देना है। अप्लाई में आपको मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी को ऐड कर देना है। उसके बाद यहाँ पे गाइस आपको अपडेट जो है वो Rolling Out स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे मैं अपडेट का गाइस चेंज लॉग आपको दिखा देता हूँ कि अपडेट में आपको क्या चेंज लॉग देखने को मिलेगा। तो सारी डिवाइस का यहाँ पे गाइस चेंज लॉग सेम ही है, मैंने चेक कर लिया था। Realme GT Neo 3 का भी, GT Neo 3T का भी और GT 2 का देख सकते हो, और GT 5G का भी सेम ही होने वाला है। एक्वामॉर्फिक डिजाइन, यहाँ पे न्यू ऑलवेज ऑन डिस्प्ले और भी बहुत सारे न्यू फीचर्स, न्यू यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल, न्यू आइकन्स और यहाँ पे मटेरियल you icons जो कि यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं गाइस। तो इन सब के बारे में हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं realme कम्युनिटी पे ऑफिशियली अनाउंस हो चुका है कि realme GT 5G को एंड्रॉइड 13 का early access update rolling out start हो चुका है। और यहाँ पे गाइज अपडेट भी आज ही रोल आउट कर दिया जाएगा अगर आपका एप्लीकेशन जो है अप्रूव होगा तो। अप्रूव हो ही जाएगा गाइज, यहाँ पे बहुत सारे हर एक यूजर्स का अप्रूव हो जाता है। फुल, फुल यहाँ पे स्टेप्स दिया हुआ है, तो ये आप realme कम्युनिटी विजिट करके चेक कर सकते हैं गाइज। और अगर आप कोई भी मेजर बग फेस कर रहे हैं, रोल बैक करना है तो वापस यहाँ पे रोल बैक भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पुराने वाले अपडेट का लिंक दिया हुआ है। तो अब मैं बात करता हूँ गाइस कि इस अपडेट में आपको क्या क्या चेंजेस देखने वाले हैं। अगर आपको फुल फीचर का वीडियो चाहिए तो वो आप मेरे, अ, यूट्यूब में विजिट करके देख सकते हैं गाइज। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं जो हाईलाइटेड फीचर क्या क्या चेंज हुए उन सब के बारे में। तो सबसे पहले तो देख सकते हैं नया सेल्फ आ जाएगा गाइज। जैसे ही आप अपडेट करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको न्यू नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिलेगा जिसमें म्यूजिक बार भी देखने को मिलता है, वो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ गाइस। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, कुछ इस तरह से म्यूजिक प्ले होगा जब, तो यहाँ पे आपको स्क्वायर में म्यूजिक बार देखने को मिल जाएगा। और इसको रिमूव करना है तो एक्टिव एप्स में जाके इसको यहाँ से स्टॉप कर सकते हैं और ये यहाँ पे आपका रिमूव हो जाएगा। तो नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिल जाता है। उसके बाद मेजर चेंजेस है वॉलपेपर्स एंड स्टाइल, जो कि पहले पर्सनलाइजेशन था उसको यहाँ पे रीनेम कर दिया गया है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में देख सकते हैं वन प्लस का ये एओडी देखने को मिलता है। बिटमोजी यहाँ पे होम में 3 न्यू ऑलवेज ऑन डिस्प्ले और साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं ये न्यू कैनवास और यहाँ पे न्यू ओमोजी देखने को मिलता है। तो ये सब 3-4 न्यू आपको देखने को मिल गया है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले।
साथ ही साथ यहाँ पे आपको म्यूजिक प्लेबैक और आपका जो फूड डिलीवरी वाला है उसके बारे में भी यहाँ पे शो कर देगा। तो ये सब न्यू ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में आपको फीचर देखने को मिलते हैं गाइस। मेरा डिवाइस realme GT 2 है यहाँ पे और अभी भी ये बीटा में ही रन कर रहा है। आइकन्स में देख सकते हैं आपको मटेरियल यू एंड्रॉइड 12 वाले आइकन यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, जो कि आपको भी देखने को मिल जाएगा जब आप इसे अपडेट करेंगे तो। Realme UI 4.0 का न्यू आइकन पैक आपको स्टेबल अपडेट में ही देखने को मिलेगा, जो कि अभी तक नहीं आया है। फिंगरप्रिंट एनिमेशन में देख सकते हैं तीन यहाँ पे न्यू फिंगरप्रिंट एनिमेशन आए हैं, स्टारडस्ट, बबल और यहाँ पे फिश करके, और सबको यहाँ पे नेमिंग भी दे दिया गया है। पहले वाले अपडेट में नेम नहीं था। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं अबाउट डिवाइस का लेआउट कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। नीचे में आपका प्रोसेसर, कैमरा, बैटरी ये सब आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये सब है गाइस हाईलाइटिंग फीचर और यहाँ पे मेजर चेंज विजेट्स भी देखने को मिलते हैं गाइस इस अपडेट में, जहाँ पे आपको क्लॉक के विजेट्स, सिक्योरिटी ऐप, फोटोज के विजेट्स ये सब भी आपको देखने को मिलते हैं। तो ये सब है गाइस हाईलाइटेड फीचर जो कि आपको इस अपडेट में देखने को मिलने वाला है। कुछ भी क्वेश्चन है गाइस इस अपडेट से रिगार्डिंग कमेंट सेक्शन में नीचे मुझसे पूछ सकते हैं, और कोई भी क्वेश्चन है गाइस कैसे यहाँ पे अप्लाई करना है उसके बारे में भी पूछ सकते हैं। और realme कम्युनिटी विजिट कर लीजिए, realme GT 5G का यहाँ पे जो अर्ली एक्सेस है वो यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी गाइस। वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को दबा दे। तो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।